Hello students, welcome to our channel alittlehelp. तो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपकी class6 NCERT का chapter6 aise aise. तो स्टूडेंट्स चलें देखते हैं कि इसमें क्या-क्या बताया जा रहा है इस चैप्टर में। पात्र परिचय, यहाँ पे जो इस चैप्टर में मेन कैरेक्टर्स हैं उनके बारे में बताया जा रहा है। तो कौन-कौन है? मोहन जो कि एक स्टूडेंट है, दीनानाथ जो पड़ोसी हैं, माँ मोहन की माँ है, पिता मोहन के पिता हैं, मास्टर जी मोहन के मास्टर जी उनके जो टीचर हैं मोहन के, मोहन आपकी तरह एक स्टूडेंट है, वेग जी डॉक्टर और एक पड़ोसिन। तो ये सारे कैरेक्टर्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। चलिए देखते हैं क्या है। सड़क के किनारे एक सुंदर फ्ल-, फ्लैट में बैठक का दृश्य। उसका एक दरवाज़ा सड़क वाले बरामदे में खुलता है, दूसरा दरवाज़ा कमरे में खुलता है और तीसरा रसोई घर में खुलता है। तो यहाँ पे जो पूरा सीन है उसको लेखक डिस्क्राइब कर रहे हैं। ओके, चलिए देखते हैं। अलमारियों में पुस्तकें रखी हैं, एक और रेडियो का सेट है, दो और दो छोटे तख्त हैं। तख्त मतलब जो बैठने की जगह है, जिन पर गलीचे बिछे हैं। गलीचे मतलब कालीन समझ लें आप, या एक अच्छा सा चादर, जो गलीचे पहले कालीन टाइप होते हैं, ऐसा समझ लें। ओके, बीच में कुर्सियां हैं, एक छोटी सी मेज़ है, मेज़ का मतलब छोटी सी टेबल है, और उस पर फ़ोन रखा है। तो अब पुराने टाइम के लेखक इस स्टोरी में वो चीज़ बता रहे हैं, तो वो फ़ोन कैसा होगा? वो फ़ोन जो डोरी वाला होता था, जो डब्बे वाला होता था, वो फ़ोन होगा। पर्दा उठने पर मोहन एक तख्त पर ले-, लेटा है। अब यहाँ पे उसी स्टूडेंट की बात हो रही है जिसका अभी हमने डिस्कशन किया कि मोहन एक विद्यार्थी है। एक तख्त पर मतलब एक बेड पर समझ लें या तख्त पर वो लेटा हुआ है। 8-9 वर्ष से लगभग उम्र होगी उसकी। यहाँ पे लेखक कहना चाहते हैं कि मोहन की जो उम्र है वो 8 या 9 इयर्स होगी। तीसरी क्लास में पढ़ता है, थर्ड क्लास में वो पढ़ता है। और इस टाइम जब लेखक उस चीज़ को, उस सीन को पूरा डिस्क्राइब कर रहे हैं, तब लेखक कह रहे हैं कि वो बहुत बेचैन सा हो रहा है, मतलब वो आराम में नहीं, उसको कोई परेशानी है। बार-बार पेट को पकड़ता है, उसके माता-पिता उसके पास बैठे हुए हैं। ओके, माँ पुचकार कर, जो माँ होती है वो अपने बच्चे को, जब भी बच्चे को कोई तकलीफ़ होती है तो प्यार से मोहब्बत से बोलती है कि हाँ बेटा बोलो, अरे मेरी जान तुमको क्या हो गया, अरे तुम तो मेरे दिल के टुकड़े हो। तो ऐसे ही मोहन की माँ उसको पुचकार कर बोलती है, ना ना ऐसे मत कर, अभी ठीक हुआ जाता है, अभी डॉक्टर को बुलाती हूँ, तब तक सेक ले। सेक ले मतलब आपने पानी से सिकाई की होगी ना। लोग क्या करते हैं, गर्म कपड़े से या पानी से सिकाई करते हैं ताकि दर्द क्या हो जाए, कम हो जाए। अब तो हमारे पास वाटर बैग होते हैं जिसमें हम पानी भर के सिकाई कर लेते हैं, लेकिन पहले लोग क्या करते थे, पहले वाटर बैग तो नहीं होते थे, तो गर्म कपड़ा कर लिया करते थे, पानी बाल्टी में रख लिया करते थे। तो यहाँ पे जो माँ है मोहन की, वो कह रही है कि मेरे प्यारे बेटे, उसको पुचकार कर बोलती है कि कोई परेशानी नहीं है, तुम अभी ठीक हो जाओगे, अभी डॉक्टर आएगा और तुमको ठीक कर देगा। तो ये सब वो बोलती है। पिता, कहाँ कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक केला और संतरा खाया था। यहाँ पे पिता पूछते हैं कि इसने क्या खाया था, कुछ गलत सलत खा तो नहीं लिया? तो माँ से पूछते हैं। तो होता क्या है कि फिर पिताजी से जब माँ पूछती है, सॉरी मैं थोड़ा जब पिताजी से माँ पूछती है कि ये आपके साथ बाहर गया था, कहीं इसने कुछ गलत खा तो नहीं लिया? तो पिताजी बोलते हैं सिर्फ एक केला खाया था, मतलब एक बनाना और एक संतरा, ऑरेंज खाया था इसने। अरे ये तो दफ्तर से चलने चलते तक कूद फांद रहा था। जब तक मोहन के पापा आज उसको सुबह कहाँ ले गए थे, उनके दफ्तर, उनके ऑफिस लेके गए थे। तो वहाँ पे वो क्या कर रहा था, अच्छा खासा खेल रहा था। लेकिन जब वो बस अड्डे पे आया, मतलब बस स्टॉप पे आया, तब ही उसको ये परेशानी हुई और उसने अपने पापा से कहा, अपने पिता से कहा कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है। और जब पिता ने पूछा कि कैसे दर्द हो रहा है, तो उसने बोला aise aise हो रहा है। फिर माता ने पूछा कैसे, तो पिता बस aise aise करता था। मैंने कहा अरे गड़बड़ होती है, गड़बड़ हो रही है, पेट मोड़े खा रहा है, पेट में कुछ हो रहा है, कुछ गोल गोल चल रहा है क्या? तो वो बोला नहीं। चाकू सा कुछ चुभ रहा है, जब पिता ने पूछा तब भी उसने बोला नहीं। गोला सा फूटता है तब भी उसने बोला नहीं। उसका जवाब बस ये था, पेट पकड़ के वो एक ही रट लगाता था कि मेरे पेट में कुछ aise aise हो रहा है। माँ हंसकर, हंसी की हंसी दुख का दुख, ये aise aise क्या होता है, कोई नई बीमारी तो नहीं हो गई मेरे बेटे को, हवाइयाँ उड़ रही हैं। माँ जो होती है वो क्या होती है, माँ को ऊपर वाले ने ऐसा बनाया ही, जब भी उसकी औलाद की तबीयत ठीक नहीं होती है तो वो परेशान हो जाती है। जब उसका बेटा ये बोल रहा होता है कि बस aise aise हो रहा है, तो जो माँ है वो परेशान हो जाती है, कहती है कहीं ये aise aise कोई नई बीमारी तो नहीं है जो मेरे प्यारे से बच्चे को हो गई है। पिता, अजी एकदम सफ़ेद पड़ गया है, खड़ा नहीं हो पा रहा है, बस में भी नाचता रहा, मेरे पेट में aise aise होता है, aise aise होता है। मोहन ज़ोर से कराह कर, माँ ओ माँ। जब आपको तकलीफ़ होती है तो आपके मुंह से क्या निकलता है, माँ माँ। तो मोहन भी तकलीफ़ के मारे जब उसके पेट में दर्द है, उस क्या बोल रहा है, माँ ओ माँ, माँ मेरे बेटे मेरे लाल, अभी ज़रा रुक जा, डॉक्टर आ रहा है, सब ठीक हो जाएगा। मुझे समझ आ रहा है कि तुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, ये aise aise तो कोई नई बड़ी बीमारी है, देखे ना कैसे पेट कैसे लौट रहा है, कल नहीं पड़ती, चूरन पेपरमेंट सब दे चुकी हूँ, वेग जी आ जाते हैं। तो यहाँ पे माँ परेशान हो जाती है और मोहन के पिता से कहती है कि मैं हर चीज़ दे चुकी हूँ, चूरन। हम लोग क्या करते हैं, घर में जो पुरानी औरतें होती हैं वो क्या करती हैं, चूरन बनाती हैं सारी जड़ी बूटियों को मिला के, ताकि कोई भी पेट में परेशानी हो तो वो चूरन इंसान खा ले। तो यहाँ पे मोहन की माँ भी यही बोलती हैं कि मैंने पेपरमेंट भी दे दिया है, चूरन भी दे दिया है, हींग भी दे दी है। जब भी कोई परेशानी होती है तो हींग बहुत अच्छी मानी जाती है पेट के लिए, ठीक है। तो वो यही बोलती हैं कि मैंने सारी चीज़ें दे दी हैं, लेकिन मुझे नहीं समझ में आ रहा मोहन के पिता से कि इसको आराम क्यों नहीं मिल रहा है। जब उसकी माँ, मोहन की माँ सारी चीज़ें बता रही थी मोहन के पिता को, तभी घंटी बजती है और मोहन के पिता फ़ोन उठाते हैं। ये देखें, अभी मैंने कहा कि टेबल पे फ़ोन रखा है तो ये वाला होगा, डब्बा वाला। तो ये देखें, ये वाला फ़ोन है जिसमें डोरी लगी होती थी। आज की तरह का स्मार्टफोन तब नहीं हुआ करता था। ये फोर थ्री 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 टू, ये जी जी हाँ बोल रहा हूँ, कौन डॉक्टर साहब? जी हाँ, मोहन के पेट में दर्द है। जी नहीं, खाया तो कुछ नहीं है, बस यही कह रहा है कि दर्द ऐसे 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 हो रहा है और वो कुछ बता नहीं रहा है। तो वो डॉक्टर का फ़ोन था जिसको मोहन के पिता उठाते हैं और बताते हैं कि उनके बच्चे ने कुछ भी नहीं खाया है और उसको बहुत तेज़ तकलीफ़ है और वो बस ये कह रहा है कि उसके पेट में ऐसे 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 दर्द हो रहा है। ये ऐसे ऐसे क्या बला है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, मेरा तो समझ ही समझ में ही नहीं आ रहा है। चेहरा मेरे बेटे का बिल्कुल सफ़ेद हो गया है, नाश्ता फिरता था, बहुत उधम चौकड़ी मचाता था, लेकिन अब बिल्कुल शांत हो गया है। पड़ोस के लाला दीनानाथ का प्रवेश मोहन जोर से कराता है। मोहन, मामा ओ ओ, उल्टी आती है, उठकर नीचे झुकता है, माँ सिर पकड़ती है, मोहन तीन चार बार ओ ओ करता है, थूकता है, फिर लेट जाता है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि मोहन बहुत परेशान हो गया है अपनी हालत से, अपनी तबीयत से, अपने पेट के दर्द से, और वो उल्टी करता है। माँ उसको संभाले होती है, क्योंकि हर माँ की ये आदत होती है कि वो जब भी बच्चा तबीयत उसकी ख़राब होती है तो बच्चे को देख के माँ ज़्यादा परेशान हो जाती है। माँ कमर सहलाती है, उसको प्यार करती है और कहती है दोपहर को तो भला चंगा था, मतलब दोपहर में दोपहर में तो बहुत अच्छे से खेल कूद रहा था, कुछ समझ नहीं आ रहा है कि ये क्या कर रहा है और इसको क्या परेशानी हो गई है, और मुझे तो ये समझ नहीं आता कि मेरा बेटा इतना कूदता फांदता फिरता था, लेकिन फिर भी अब उसको ठीक नहीं हो रहा है।
दीनानाथ, अजी घर क्या पड़ोस को भी गुलजार किए रहता था। यहाँ पे दीनानाथ जो उनके पड़ोसी हैं वो कहते हैं अरे घर में तो उधम चौकड़ी करता था तो करता था, लेकिन ये पूरे पड़ोस को, पूरे मोहल्ले को, पूरे नेबर्स को क्या करता था, अच्छे से उनके साथ एंटरटेनमेंट का ज़रिया था, क्योंकि उधम चौकड़ी करता था, बहुत मस्ती करता था। पिता कहते हैं हाँ मेरा मासूम बच्चा बहुत नटखट है। माँ, पर अब तो बेचारा कैसा थक गया है, मुझे तो डर है कि कल स्कूल कैसे जाएगा। दीनानाथ, जी हाँ, कुछ बड़ी तकलीफ़ मालूम चलती है, मामूली तकलीफ़ होती तो ये कुछ इसको मामूली तकलीफ़ को समझता ही नहीं है। दीनानाथ यहाँ पे कहते हैं कि अगर कोई छोटी मोटी तकलीफ़ जब भी इसको होती है तो वो उसको कुछ समझता ही नहीं है, वो हमेशा खेलने चला जाता है और उसको भूल जाता है। लेकिन अब की बार मुझे ऐसा लग रहा है कि इसके पेट में ज़्यादा तकलीफ़ है, तभी ये इतना परेशान हुआ पड़ा है। मोहन तेज़ी से कराह कर, मतलब कराह कर का मीनिंग होता है चिल्ला कर, अरे रे रे, अरे रे रे, ओ, घबरा कर। माँ बोलती है घबरा कर बेटा क्या हुआ? मोहन रोते हुए रुआसा सा, रुआसा का मतलब कि बिल्कुल रोने जैसी शक्ल बना लेना, कि आंखों में आंसू भरे हैं और बहुत बुरा एक्सप्रेशन है आपके चेहरे का, और aise aise बोल रहा है कि बस मेरे पेट में aise aise हो रहा है। माँ, बेटा ऐसे कैसे हो रहा है, क्या परेशानी हो रही है, पेट दबाता हूँ। उसी टाइम वेग जी आ जाते हैं। वेग जी कहते हैं मोहन कहाँ है, कैसा है, राम जी की कृपा से सब ठीक हो जाएगा। कहो बेटा, खेलने से भी, खे, खेलने से जी भर गया क्या, कोई धमा चौकड़ी करने को नहीं बची है क्या? सब उठकर हाथ जोड़ते हैं। वेग जी मोहन के पास कुर्सी पर बैठ जाते हैं। फिर पिताजी उसको बताते हैं, वेग जी को मोहन के पिताजी सारी चीज़ें बताते हैं कि शाम तक ये बिल्कुल ठीक था, दफ्तर से जब मैं इसके साथ आया हूँ तो रास्ते में भी बिल्कुल ठीक था, लेकिन बस अड्डे में आके ये कहने लगा कि इसके पेट में दर्द हो रहा है, और जब मैंने पूछा कि कैसा दर्द हो रहा है तो उसने कहा aise aise दर्द हो रहा है। वेग जी, अभी बता देता हूँ, असल में बच्चा है, समझ नहीं पाता है, नाड़ी दबाकर। नाड़ी मतलब ये जो आपके पेट में जो मेन पॉइंट होता है ना, उसको देखते हैं जो बहुत पुराने लोग होते हैं, जैसे वेग जी हो गए, वो सब उससे पता करते हैं। तो इसको आप बस ऐसे समझ लें कि एक तरीके से चेक करते हैं पेट को कि क्या परेशानी है। वात का प्रकोप है, मैंने कहा बेटा जीभ तो दिखाओ। फिर जो वेग जी थे वो उसकी टंग को भी देखते हैं, ज़बान को भी देखते हैं। मोहन आराम से अपनी जीभ को बाहर निकालता है। फिर जो वेग जी हैं वो कहते हैं कब्ज़ तो नहीं, मतलब कॉन्स्टिपेशन तो नहीं। पेट टटोल कर देखते हैं, पेट साफ तो नहीं हुआ, हाथ की उंगलियां फैलाकर फिर सिकोड़ते हैं, सारी चीज़ें करके वो देखते हैं और कहते हैं बताओ दर्द कैसे हो रहा है। फिर वेग जी अपने हाथ की उंगलियों को ऐसे फैलाते हैं और कहते हैं कि ऐसे जैसे उंगलियां मैं अपने हाथ के करीब ला रहा हूँ, ऐसे दर्द हो रहा है क्या? तो मोहन कहता है कराह कर, जी हाँ जी हाँ, ऐसे ही ऐसे मुझे दर्द हो रहा है।
वेग जी हर्ष से उलझ कर, अब वेग जी भी बहुत उलझ जाते हैं और वो कहते हैं, अभी मैं एक चूरन देता हूँ, एक पुड़िया देता हूँ, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत छोटी सी बात है, अभी तुम ठीक हो जाओगे। आओ जी दीनानाथ जी, आज ही पुड़िया ले लो। मोहन की माँ, आधे आधे घंटे बाद गर्म पानी में इसको पुड़िया को डाल के इसको देना, दो तीन दस्त होंगे फिर ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वो कहते हैं पेट में इसके कोई परेशानी है, मैं एक पुड़िया बना के देता हूँ, पानी में डाल के इसको पिला देना, इसको लूज मोशन होंगे दो तीन बार, फिर ये ठीक हो जाएगा। वेग जी जब जाते हैं तो पिताजी क्या करते हैं, हाँ वेग जी जब द्वार की तरफ जा रहे हैं तो मोहन के पिता उनको पाँच का नोट निकाल के देते हैं। वेग जी नोट लेते हैं, अरे मैंने कहा आप ये क्या करते हैं, आप और हम दो नहीं हैं, हम लोग तो एक ही हैं। फिर डॉक्टर साहब आते हैं, हेलो मोहन, क्या बात है, ऐसे कैसे क्या हो गया है। माता पिताजी उठते हैं, मोहन कराता है, डॉक्टर पास बैठते हैं। जो चीज़ वेग जी के साथ हुई कि वेग जी आए, उन्होंने पेट टटोल के देखा, उन्होंने सारी चीज़ें देखी, वैसे ही अब डॉक्टर साहब आए हैं तो डॉक्टर साहब को भी सारी चीज़ें एक्सप्लेन की जाएगी। डॉक्टर साहब भी पेट दबाते हैं, अभी देखता हूँ, जीभ दिखाओ, वो भी जीभ देखते हैं और फिर डॉक्टर साहब कहते हैं सहसा गंभीर होकर, वह तो मैं देख लूँगा, चेहरा बताता है इसे काफ़ी दर्द है, असल में कई तरह के दर्द चल पड़े हैं, कॉलिक पेन भी हो सकता है और फोड़ा भी नहीं जान पड़ता, बराबर पेट टटोलते रहते हैं डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, माँ बोलती है क्या हुआ, काँप कर, फोड़ा है मेरे बेटे को? तो डॉक्टर साहब कहते हैं नहीं नहीं, वह तो बिल्कुल नहीं है। मोहन से ज़रा मुंह फिर मुंह फिर खोलना। मोहन से डॉक्टर साहब कहते हैं आप अपना बेटा मुंह फिर से खोलो, जीभ निकालो। मोहन जीभ निकालता है, हाँ कब्ज़ ही लगता है, कॉन्स्टिपेशन ही लगता है, कब्ज़ मतलब कॉन्स्टिपेशन। कुछ बदहज़मी भी हो सकती है क्योंकि आपने शायद कुछ अजीब खा लिया हो, इसलिए आपका पेट साफ नहीं हुआ हो। ये सारी चीज़ें डॉक्टर जी बोलते हैं। डॉक्टर जाते हैं, मोहन के पिता दस का नोट लिए पीछे पीछे जाते हैं और डॉक्टर साहब को देते हैं। माँ, सेक तो दूँ डॉक्टर साहब? डॉक्टर दूर से गर्म पानी की बोतल से सेक दीजिए। डॉक्टर जाते हैं, मैं माँ बोतल उठाती है और पड़ोसिन आती है। अब यहाँ पे ये पूरा सीन हो गया, वेग आके चले गए, वेग जी आके चले गए और डॉक्टर जी आके चले गए। अब क्या हुआ, डॉक्टर जी से माँ ने पूछ लिया कि मैं इसके पेट को सेक दूँ। डॉक्टर जी ने कहा हाँ सेक दो। तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं।
डॉक्टर दूर से, हाँ गर्म पानी की बोतल से सेक दीजिए। पड़ोसिन, क्या मोहन की माँ, क्या हो गया मोहन को? माँ, आओ जी रामू की काकी, कैसा क्या होता है, लोचा लोचा फिरे हैं, जाने हुए ऐसे ऐसे दर्द क्या है, लड़के का बुरा हाल है। यहाँ पे वो बताती हैं बहुत बुरा हाल है। पड़ोसिन कहती है, नाजी नाजी बहुत बहुत नई नई बीमारियाँ आ गई हैं मार्केट में, देख लेना ये भी कोई नई दर्द, नया दर्द होगा। राम मारी बीमारियों से तंग कर दिया, नए नए बुखार निकल आए हैं, वह भी खाना पीना तो रह ही नहीं गया, वह बात खाने पीने में रह ही नहीं गई। माँ, डॉक्टर कहता है कि बदहजमी है, आज तो रोटी भी उसके साथ रोटी भी उसके साथ खाकर गया था, वहाँ भी कुछ नहीं खाया। आजकल तो बिना खाए बीमारी होती है। बाहर से आवाज़ आती है, मोहन मोहन, फिर मास्टर जी का प्रवेश होता है। अब यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था कि एक मास्टर जी हैं जो मोहन के क्या हैं, टीचर हैं। अब वो आते हैं, वेग आ गए, वो सब आ गए, अब मास्टर जी आते हैं। मास्टर जी, माँ ओहो मास्टर जी पुकार कर आ जाइए। मास्टर, सुना है कि मोहन के पेट में कोई अजीब सा दर्द हो रहा है और वो कह रहा है कि वो aise aise दर्द है। पास आकर, हाँ चेहरा तो बिल्कुल उतरा हुआ है, दादा कल तो स्कूल जाना है, तुम्हारे बिना तो क्लास की रौनक ही ख़त्म हो जाती है। मास्टर जी उससे कहते हैं कि तुमको दर्द हो रहा है और वो दर्द aise aise है, लेकिन मैं तुमको ये बताने आया हूँ कि कल तुमको स्कूल आना है क्योंकि तुम्हारे बिना क्लास की रौनक ख़त्म हो जाती है। माँ बताती है मास्टर को, खाया तो बेचारे ने कुछ नहीं है। मास्टर, अब शायद ना खाने का दर्द हो गया है। मास्टर जी से माँ, माँ पर मास्टर जी वेग और डॉक्टर तो दस की दवा भेजे हैं। अब ये देखें, ये मास्टर जी हैं, ये मोहन है। मोहन अपना पेट पकड़े, ये आप देख सकते हैं दोनों हाथों से, और उसके पेट में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। मास्टर, माता जी मोहन की दवा वेग और डॉक्टर के पास नहीं है, उसकी aise aise की बीमारी अक्सर मोहन जैसे लड़कों को वह हो ही जाता है। तो यहाँ पे मास्टर जी कहते हैं कि इस बीमारी की दवा ना ही डॉक्टर के पास है ना ही वेग के पास है, इस बीमारी की दवा सिर्फ मेरे पास है। माँ, सच क्या बीमारी है ये? मास्टर, अभी बताता हूँ। मोहन से, अच्छा साहब दर्द तो दूर ही हो जाएगा, डरो मत, बेशक कल स्कूल मत आना, पर हाँ एक बात तो बताओ, स्कूल का काम तो पूरा कर लिया है? मोहन चुप रहता है। माँ, जवाब दो बेटा, मास्टर जी क्या पूछते हैं? मोहन की माँ मोहन से कहती है, बेटा जवाब दो, मास्टर जी तुमसे कुछ पूछ रहे हैं। मास्टर, हाँ बोलो बेटा। मोहन कुछ देर फिर मौन रहता है, फिर इनकार से सिर हिलाता है। तो यहाँ पे जब मास्टर जी उससे पूछते हैं तुमने होमवर्क पूरा कर लिया है, स्कूल का पूरा काम कर लिया है, तो वो सर हिलाता है, मतलब उसने नहीं किया है। मोहन जी सब नहीं हुआ। मोहन कहता है पूरा काम नहीं हुआ है। मास्टर जी शायद सवाल रह गए हैं, कुछ सवाल रह गए हैं क्या तुम्हारे? मोहन जी कुछ सवाल मेरे रह गए हैं। मास्टर तो ये बात है, aise aise दर्द की वजह और कारण ये है। माँ चौंक कर क्या? मोहन सहसा मुंह छिपा लेता है। अब मोहन का राज माता पिता और जो टीचर जी हैं उनके सामने जब खुल जाता है तो मोहन अपना चेहरा छुपा लेता है। मास्टर हंसकर बोलता है कुछ नहीं माता जी, मोहन ने महीना भर मौज की, स्कूल का काम रह गया, आज ख्याल आया और उसके डर के मारे उसके पेट में aise aise दर्द होने लगा। अच्छा उठिए साहब, आपकी aise aise की दवा मेरे पास है। स्कूल से आपको दो दिन की छुट्टी मिलती है, आप आराम से पूरा काम कर लिएगा, फिर स्कूल आइएगा। माँ क्यों रे मोहन, तेरे पेट में तो बहुत बड़ी दाढ़ी है, हमारी तो जान निकल गई, पंद्रह बीस रुपए खर्च हुए सो अलग। पिता से देखा जी आपने, मतलब जो मोहन की माँ है वो पिता को बोलती है देखा इसने स्कूल का काम नहीं किया, इसलिए यह हमको बता रहा है कि इसके पेट में ऐसा ऐसा दर्द हो रहा है। माँ क्या क्या होता है, aise aise पेट का दर्द नहीं, स्कूल का काम ना करने का दर्द है तुमको, और डर भी है। पिता हाँ, दवा की शीशी हाथ में ठूस कर फर्श पर गिर पड़ती है। एक क्षण सब ठगे से मोहन को देखते हैं, फिर हंस पड़ते हैं। दीनानाथ वाह मोहन वाह, जो उनके पड़ोसी हैं वो कहते हैं वाह मोहन वाह, तुमने ये सब क्या किया। पिता वाह बेटा जी वाह, तुमने तो खूब थकाया हम सबको, खूब हिचाया, हम सबको बहुत परेशान किया। एक अट्ठा एक हठास के बाद पर्दा गिरता है और यहाँ पे ये स्टोरी ख़त्म हो जाती है। तो स्टूडेंट्स मैं उम्मीद करती हूँ आपके भी पेट में दर्द होता होगा, सर में दर्द होता होगा, पैरों में दर्द होता होगा, बॉडी पेन होता होगा, अगर आपको स्कूल नहीं जाना होता होगा, अगर आपका होमवर्क नहीं होता या आपके पास कोई रीज़न हो नहीं जाने का कि कोई रिलेटिव्स आ रहे हैं या आपके कोई दोस्त आ रहे हैं, तो आप फ़ौरन कहेंगे मम्मी मुझे ये परेशानी है, मुझे नहीं जाना, क्योंकि मैं भी ऐसे ही करती थी, कोई नई चीज़ नहीं है। ओके, एंजॉय करें। और ये जो पार्ट है जो मैंने आपको पढ़ाया, इसके लेखक हैं विष्णु प्रभाकर। ओके, तो यहीं ये पार्ट ख़त्म होता है। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।